बच्चों, आप अपने पास पड़ोस पे आ, ये अक्सर देखते भी होंगे और सुनते भी होंगे कि आपका कोई पड़ोसी है, वो जो जगह है वो उसका जन्म स्थान नहीं है, वो किसी और दूसरे राज्य से, किसी दूसरे स्थान से आया हुआ है। हो सकता है वो अपने सर्विस पर्पस से आया हो या अपने एजुकेशन के पर्पस से आया हो, या आ, महिलाओं में हम देखते हैं कि अक्सर वो शादी के बाद यहाँ पर आए हुए हैं। तो अक्सर ये चर्चाएँ होती रहती हैं। हम बोलते हैं कि ये मूलतः बिहार के निवासी हैं या यूपी के निवासी हैं, एमपी के निवासी हैं। तो आ, ये क्या देख रहे हैं हम कि या तो वो आंटी या जो भी आपकी चाची हैं वो शादी के बाद यहाँ पर आई हुई हैं, या जो अंकल हैं वो अपने सर्विस के लिए यहाँ पर आए हुए हैं। तो अब हम क्या देख रहे हैं, जब वो सर्विस के दौरान अपने सर्विस के वजह से यहाँ पर दूसरे स्टेट पर आकर रह रहे हैं, लेकिन उनका मूल स्थान, मूल जन्म स्थान जो है वो अलग है। अब उसके बाद चूँकि वो परमानेंट वहीं पर रहेंगे कि उन, क्योंकि उनकी जो सर्विस है, उनकी जो सेवा है, उनको दूसरे स्टेट पे देना है। अब क्या होगा कि उनकी जो पूरी फैमिली है वो वहीं पर निवास करने लगेगी। मान लो उनके दो बच्चे हुए, दो बच्चों में भी एक बच्चा जो है वो हायर सेकेंडरी तक की उसने पढ़ाई की उसी जगह पे, फिर वो और हायर एजुकेशन के लिए किसी दूसरे स्टेट पे चला जाता है। हो सकता है वो राजस्थान चला गया या दिल्ली चला गया, महाराष्ट्र चला गया, और वहाँ पर वो शिक्षा प्राप्त करते आ, करते क्या करेगा, आ, उसको वहीं जॉब मिल गई और वो वहीं परमानेंटली सेटल हो गया। हो सकता है कोई दूसरा बच्चा है उनका दो बच्चों में, तो एक जो है वो अपने एजुकेशन के लिए अदर स्टेट के अलावा भी वो किसी दूसरी कंट्री में चला गया, यूएसए चला गया और वहीं पढ़ाई करते करते जॉब मिल गई और वो वहीं सेटल हो गया, वहीं शादी हो गई। अब उसकी फैमिली यूएसए में ही सेटल्ड हो गई। तो हमने क्या देखा कि एक व्यक्ति जो है वो मूल निवासी था बिहार का और अपनी आ, सेवा के लिए सर्विस के दौरान आ, उसकी सर्विस जो है वो दूसरे स्टेट में मिली और वो छत्तीसगढ़ आ गया, या हम ये कहें कि वो एमपी में चला गया। अब उसकी फैमिली वहीं सेटल हो गई और उसके जो पेरेंट्स हैं वो बिहार में रह गए, क्योंकि उनकी जो खेती है, उनके जो खेत खलिहान है, उनका जो मूल निवास है वहीं था, इसलिए वो वहीं रह गए उनके पेरेंट्स, और वो अपनी फैमिली के साथ यहाँ आ गया।
उसकी फैमिली में भी जब दो बच्चे हैं तो एक बच्चा जो है वो बाहर पढ़ाई के बाद सर्विस वहीं मिल गई, फिर वहीं शादी हो गई और वो मुंबई में सेटल्ड हो गया, महाराष्ट्र में या गुजरात में या दिल्ली किसी दूसरे स्थान पे, और एक जो है वो दूसरे देश पे जो है वो सेटल्ड हो गया। तो हम क्या देख रहे हैं कि एक ही फैमिली की जो और तीन जनरेशन है वो अलग-अलग जगह पे सेटल्ड हो गई। तो हम ये किसके उदाहरण हैं? इसी को हम कहते हैं माइग्रेशन या प्रवास। आज हम चर्चा करेंगे प्रवास पर, माइग्रेशन पर। माइग्रेशन का अर्थ होता है किसी भी व्यक्ति का किसी कारण से, कारण कोई भी हो सकता है। अभी हमने बात की थी कि एक पढ़ाई के लिए गया, एक शादी के पर, शादी के बाद जो है वो दूसरे स्थान पे सेटल्ड हो गया। तो कारण कुछ भी हो सकता है। किसी भी व्यक्ति का किसी कारण से एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाना या वहाँ सेटल्ड होना जो है क्या कहलाता है? प्रवास या माइग्रेशन हम इसे कहते हैं। अब माइग्रेशन भी जो है वो दो तरह से होता है। एक आप्रवास होता है जिसे हम इमिग्रेशन कहते हैं, और दूसरा जो है वो उत्प्रवास होता है जिसे हम एमिग्रेशन के नाम से जानते हैं। यहाँ पर एक आप छोटा सा पिक्चर देख रहे होंगे, आ, इसमें क्या दिख रहा है? एक जगह पे आ, एक कोई स्थान है, उस स्थान पर दूसरे स्थान से व्यक्ति आकर निवास कर रहे हैं और उसी स्थान से दूसरे स्थान को व्यक्ति जो है वो जा रहा है। तो दूसरे स्थान से आ, उस पर्टिकुलर स्थान पर या जगह पर आना आप्रवास कहलाता है, इमिग्रेशन कहलाता है। लेकिन उस स्थान से दूसरे प्रदेश, दूसरे राज्य या दूसरे देश की तरफ चले जाना आपका एमिग्रेशन या उत्प्रवास जो है वो कहलाता है। हम इसे थोड़ा सा और समझ लेते हैं। जैसे हमारा छत्तीसगढ़ है, आ, हम छत्तीसगढ़ में आप या मैं कोई भी अपनी फैमिली के साथ रह रहे हैं। अब हम ये देखते हैं कि आ, मुझे अपनी उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए लंदन जाना है, तो मैं यहाँ से शिक्षा प्राप्त करने के लिए लंदन चली गई, तो ये क्या कहलाएगा? उत्प्रवास। कारण हुआ शिक्षा, लेकिन मेरा एक स्थान से दूसरे देश को चले जाना या एक देश से दूसरे देश को चले जाना उत्प्रवास कहलाएगा, एमिग्रेशन कहलाएगा। लेकिन मेरे पड़ोस में कोई रहता है और मैं ये देख रही हूँ कि वो उसका छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ में रायपुर जिला जो है वो उसका मूल स्थान, मूल जन्म स्थान नहीं है, है ना, वो आप्रवासी है दूसरे राज्य से, चाहे वो यूपी से आया हो या एमपी से आया हो। मान लेते हैं कि वो उत्तर प्रदेश का मूल निवासी है और Bhilai steel plant Bhilai steel plant में वो सर्विस करता है। तो सर्विस के कारण वो एक इंजीनियर है और सर्विस के कारण वो उत्तर प्रदेश से यहाँ पर आया हुआ है, तो वो क्या कहलाएगा? अप्रवासी। लेकिन मैं जो यहाँ रायपुर की आ, मूल निवास है मेरा, मूल जन्म स्थान है मेरा, यहाँ से मैं शिक्षा प्राप्त करने लंदन दूसरे देश चली गई और वहीं सेटल्ड हो गई, तो मैं क्या कहलाऊंगी? उत्प्रवासी या एमिग्रेटिव। ये हमारा ये जो प्रवास का प्रकार है ये उत्प्रवास या एमिग्रेशन कहलाएगा। तो I hope ये चीज़ आपको दो जो प्रकार हैं आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अब हम देखते हैं प्रवास को हम वर्गीकृत करते हैं, क्लासिफाइड कर सकते हैं, क्योंकि ये कई प्रकार से होता है। अभी ही हमने जो एक एग्जाम्पल लिया तो उसमें हमने एक शिक्षा का शिक्षा का उदाहरण लिया, एक हमने शादी का जो है वो उदाहरण लिया, एक सर्विस के कारण एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना हमने एग्जाम्पल लिया। तो वर्गीकरण जो हम करेंगे, कारण तो उसमें अलग-अलग होंगे ही, लेकिन प्रवास जो है इसको हम दूरी या अवधि और समय के आधार पर वर्गीकृत करते हैं। दूरी के आधार पर इसका छोटा सा एग्जाम्पल हम देखते हैं कि आपके दरवाजे पर एक सब्जी वाला आता है, भाजी वाली आ रही है, बहुत सारी वैरायटी की भाजियाँ वो लेकर रोज़ आती है और आप उनसे भाजियाँ लेते हैं। और वो आपके पर्टिकुलर उस शहर की नहीं है, आपके शहर के आसपास गांव की है। तो वो क्या कर रही है? कम अवधि का और कम दूरी का प्रवास कहलाएगा। मतलब वो अपनी सेवा देने के लिए, अपने कार्य के लिए वो क्या कर रही है, अपने आसपास के क्षेत्र से या अपने आसपास के क्षेत्र की तरफ वो प्रवास कर रही है सब्जी बेचने के लिए। दूध वाले का भी एग्जाम्पल हो सकता है, क्योंकि वो क्या कर रहे हैं, वो रोज आ रहे हैं, अवधि भी कम हुई, समय उन्हें हो सकता है जिस स्थान से वो आ रहे हैं वो एक घंटे का रास्ता हो, लेकिन वो अपने कार्य के लिए उस स्थान से दूसरे स्थान की तरफ आ रहे हैं। तो ये क्या हो गया, अवधि कम हुई और दूरी भी कम हुई। कम समय के लिए आ रहे हैं, वो सुबह आ रहे हैं और दोपहर तक अपने मूल निवास में वापस चले जा रहे हैं। तो प्रवास को हम दूरी और अवधि के आधार पर भी वर्गीकृत करते हैं।
अब ये तो हमने एग्जाम्पल ले लिया कि ये दूरी और अवधि का, कम अवधि का। अब लंबी अवधि में भी ले सकते हैं हम। हम अक्सर सब्जी मार्केट में जाते हैं या आ, हम आ, ये भी देखेंगे कि जब हम मार्केट जाते हैं या किसी शॉप में जा रहे हैं और बातचीत के दौरान हमको पता चलता है कि आ, वो जो दुकानदार है वो यहाँ छत्तीसगढ़ या आपके रायपुर का नहीं है, वो कहाँ का है, वो बिहार से आकर यहाँ बसा हुआ है। वो किस लिए? क्योंकि वहाँ उसे रोज़गार नहीं मिला था, वो रोज़गार की तलाश में छत्तीसगढ़ आया और यहीं उसने अपना एक छोटा सा बिजनेस शुरू कर लिया। यह हम इसमें भी बात कर सकते हैं, हम जो फल वाले ठेले बहुत या सब्जी वाले भी जो हमको मिलेंगे मार्केट में, उससे भी हमको कई बार पता चलता है कि वो यूपी के किसी डिस्ट्रिक्ट का होगा या बिहार के किसी डिस्ट्रिक्ट का होगा या अन्य किसी राज्य का भी हो सकता है। तो ये कार्य के लिए आ रहे हैं तो वो रोज़ डेली अप डाउन तो वहाँ से नहीं कर सकते, यूपी से छत्तीसगढ़ तो वो डेली अप डाउन नहीं कर सकते, वो एक पीरियड के लिए यहाँ पर आते हैं और अपना कार्य, अपनी कमाई के आय का सोर्स उनको मिल गया, आय उन्होंने प्राप्त की और उसके बाद वो मूल निवास पे अपने चले जाते हैं। तो इसमें क्या हो गया, अवधि भी अधिक हुई, वो तीन महीने चार महीने आकर रहते हैं फिर वापस चले जाते हैं, और दूरी भी इनकी अधिक हो गई क्योंकि वो एक राज्य से दूसरे राज्य तक आ रहे हैं। हम अपने छत्तीसगढ़ के अलग-अलग गांवों में भी देखते हैं, आप अक्सर जाएंगे तो चूंकि हमको पता है कृषि प्रधान देश है और हमारे छत्तीसगढ़ में विशेषकर अधिकतर क्षेत्रों में हम देखेंगे कि धान की एक फसल जो है वो ली जाती है। तो मैं तो अपने गांव जाती हूँ तो अक्सर मुझे ये देखने को मिलता है कि अगर मैं जनवरी और दिसंबर के, विशेषकर जनवरी के महीने की बात करते हैं, दिसंबर लास्ट या जनवरी के महीने में मैं अपने गांव गई तो मुझे वहाँ कोई भी मज-, मजदूर जो है वो कार्य करने के लिए नहीं मिलता। पता चलता है कि वो कमाने खाने के लिए दूसरे स्टेट पे चले गए हैं, चाहे वो आंध्रा चले गए हों या बेंगलोर चले गए हों या दिल्ली जाएं या फिर वो यूपी जाएं। तो हम अपने छत्तीसगढ़ के विशेषकर ग्रामीण क्षेत्रों में हम ये देखते हैं कि जब छः फसल, छः महीने धान की फसल वो लेते हैं तब तक वो अपने गांव में ही कृषक या कृषक मजदूर के रूप में कार्य करते हैं और आय तो अपनी, अपने जीवन यापन करने के लिए आय तो सभी को चाहिए। उसके बाद जो छः महीने वो खाली बैठ जाते हैं तो उस दौरान वो क्या करते हैं, आ, दूसरे राज्यों में रोज़ी मजदूरी करने के लिए आ, प्रवास कर जाते हैं। तो ये हो गया आ, कुछ सामयिक हम कह सकते हैं, परमानेंट तो ये नहीं होगा माइग्रेशन, सामयिक जो प्रवास है या माइग्रेशन है हम इसे कह सकते हैं। आइए अब हम इसे और थोड़ा डिटेल से समझते हैं।
अभी हमने बात की माइग्रेशन की कि ये दूरी के आधार पर और अवधि के आधार पर होता है। अब इसी में हम बात करेंगे आंतरिक और बाह्य भी होता है, है ना। तो ये पूरा जो आ, इसका क्लासिफिकेशन है, वर्गीकरण है प्रवास का, इसे हम थोड़ा डिटेल से आगे पढ़ेंगे। पहले हम ये जान लेते हैं कि हम बार-बार बार-बार प्रवास की बात कर रहे हैं और हमारे पास जो डेटा आता है कि भाई अक्सर जो है आ, मतलब हर जो 10 वर्ष में जनगणना हो रही है या जिसके माध्यम से भी हमारे पास जो डेटा आ रहा है कि 90 परसेंट जो है हमारे पड़ोसी देशों के आप्रवासी होते हैं, इमिग्रेटिव होते हैं, है ना। तो ये जो डेटा है वो हमें कहाँ से मिलता है? ये आंकड़े जो हैं प्रवास से संबंधित आंकड़े हमें जन्म दर, मृत्यु दर और हमने पिछली क्लास में भी पढ़ा था जनसंख्या वृद्धि, वितरण और घनत्व की भांति ये आंकड़े हमें जनगणना के माध्यम से मिलते हैं। हर 10 वर्ष में हमें पता है कि हमारे देश में जनगणना से संबंधित आंकड़े जो हैं वो एकत्र किए जाते हैं और इसी से आंकड़े जो है वो हम हमें प्राप्त होते हैं। अब बात होती है कि इसकी शुरुआत जो है वो कब से हुई थी, तो हम देखते हैं कि माइग्रेशन से संबंधित या प्रवास से संबंधित जो आंकड़े हैं वो आपके अट्ठारह सौ इक्यासी में इसकी शुरुआत हुई और आ, इसे मतलब जनगणना में शामिल किया गया था। और जब अट्ठारह सौ इक्यासी में इसे जनगणना में शामिल किया गया प्रवास से संबंधित प्रश्न को, तब उनमें जन्म स्थान के आधार पर जानकारी मांगी गई थी। मतलब भाई आप यहाँ पर तो रह रहे हैं लेकिन आपका जन्म स्थान कौन सा है, तो वो जो जनगणना में आंकड़े एकत्र किए जा रहे थे वो इस आधार पर किए जा रहे थे कि मैं मान लो दिल्ली में हूँ लेकिन मेरा जन्म स्थान जो है वो ओडिशा है, तो मैं ओडिशा के मतलब जनगणना से संबंधित वहाँ के आंकड़ों में मेरी गिनती होगी वहाँ के नागरिक के रूप में। तो अट्ठारह सौ इक्यासी से अट्ठारह सौ इक्यासी में जो जनगणना हुई थी उसमें प्रवास से संबंधित आंकड़े जो हैं वो एकत्र किए गए और वो जन्म स्थान के आधार पर किए गए थे। फिर इसमें थोड़ा कुछ संशोधन किया गया उन्नीस सौ इकसठ में। 1961 में जो जनगणना हुई उसमें जन्म स्थान के साथ साथ भाई प्रश्न पूछे गए कि आपका जन्म स्थान कौन सा है, क्या आप यहाँ पर रह रहे हैं, यही आपका जन्म स्थान है या कोई अन्य स्थान जो है। तो जन्म स्थान के साथ साथ वो वहाँ पर कब से निवास कर रहे हैं, निवास की अवधि को भी उसमें शामिल किया गया। भाई आ, बताया कि मेरा जन्म स्थान तो आ, ये ये कोई भी बिहार या राजस्थान बोल दिया, महाराष्ट्र बोल दिया, तो भाई आप मतलब जन्म स्थान जन्म के बाद तुरंत यहाँ आ गए हैं या आपके निवास की अवधि आप यहाँ पर कितने समय से निवास कर रहे हैं। तो जन्म स्थान के साथ साथ निवास की अवधि को भी शामिल किया गया। इसके बाद फिर थोड़ा संशोधन किया गया 1971 की जनगणना में और उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना में जो पिछला निवास स्थान था वहाँ और प्रवास स्थान पर रुकने की अवधि को भी शामिल किया गया। मतलब अब जन्म स्थान पीछे छूट गया कि कोई होता है ना जन्म स्थान दूसरा है, जन्म के बाद वो आ, किसी दूसरे स्थान पर आ, जो है वो प्रवास प्रवास कर गया। मान लो शिक्षा प्राप्त करने के लिए वो दूसरे स्थान पर गया, दूसरे देश या दूसरे राज्य पर गया और वहाँ से जब उसकी सर्विस किसी दूसरे स्थान पर लग गई, या यदि हम लड़कियों की बात करें तो खास करके हम भारतीय समाज में देखते हैं कि लड़कियाँ शादी के बाद अपने ससुराल चली जाती हैं, तो हो सकता है वो दूसरे देश में उसके जो हस्बैंड हैं वो सर्विस पे होंगे, तो उसके लिए उस दौरान उनको अपनी शिक्षा के स्थान से और दूसरे स्थान पर जाना पड़ा। तो 1900 जो इकहत्तर की जनगणना हुई वहाँ पर उस समय में मतलब पिछले निवास स्थान से प्रवास स्थान पर रुकने की अवधि को भी काउंट किया गया या उसकी उससे संबंधित जो जानकारी है वो एकत्र की गई। इसके बाद उन्नीस सौ इक्यासी में, उन्नीस सौ इक्यासी से लेकर अभी तक जो जनगणना हुई है उसमें इन बातों को शामिल किया गया है जो हमने ऊपर देखे कि जन्म स्थान, निवास की अवधि और उसके बाद फिर पूर्व जो और उसका दूसरा प्रवास किया गया स्थान है वहाँ पर जो अवधि है उसके साथ साथ प्रवास का कारण क्या है ये जानकारी भी इसमें एकत्र की गई कि भाई क्या आप शिक्षा के उद्देश्य से आए हैं यहाँ पर या सर्विस के उद्देश्य से आए हैं या जो लड़की है वो शादी के कारण, शादी के बाद यहाँ पर आकर रहने लगी है। तो ये जो प्रवास का कारण था उसे भी इसमें शामिल किया गया 1981 में और तब से लेकर अभी तक ये है। और अब 2021 की जो जनगणना होगी तो उसमें भी इन बातों को शामिल किया जाएगा। अब गणना का आधार क्या होता है, हम अपने भारत में देखेंगे तो भारत में जो जनगणना की जाती है उसमें प्रवास से संबंधित जो आंकड़े एकत्र किए जाते हैं उसके दो आधार होते हैं। पहला जन्म का स्थान और जन्म के स्थान के साथ साथ निवास का स्थान।
जन्म का स्थान वो ऐसे होगा कि आपसे जानकारी पूछी जाएगी कि भाई आपका जन्म स्थान कौन सा है। यदि जन्म स्थान जो है जहाँ पर जनगणना से संबंधित आंकड़े एकत्र किए जा रहे हैं, उस गणना स्थल से जन्म का स्थान जो है वो भिन्न है या अलग है, दूसरा है, तो उसे जीवन पर्यंत प्रवासी माना जाता है। और दूसरा निवास के स्थान पर किया जाता है, तो निवास स्थान अभी आ, हाल फिलहाल में वो जिस स्थान पर निवास कर रहा है उसके पहले जहाँ पर उसका निवास था, तो आ, जो पिछला निवास स्थान जो है उसका वो तो जन्म स्थान से भिन्न हुआ ही, तो पिछला निवास का भी स्थान अगर भिन्न हो गया वर्तमान निवास स्थान से, तो इसे निवास स्थान के अनुसार प्रवासी माना जाता है। तो ये दो आधार हैं भारत में जन प्रवास से संबंधित जो आंकड़े हैं वो एकत्र करने के। अब हम बात करते हैं हाँ, इसकी स्ट्रीम पर, है ना। पहले हम देख लेते हैं माइग, माइग्रेशन का जो क्लासिफिकेशन हम देख रहे थे उसमें हमने दो चीज़ों पर बात की थी कि दूरी के आधार पर और दूसरा अवधि के आधार पर। अवधि के आधार पर और एक जो सामान्य वर्गीकरण होता है प्रवास का वो है आपका आंतरिक और दूसरा होता है बाह्य प्रवास। तो हमने दूरी के आधार पर देख लिया कि कम दूरी का और अधिक दूरी का। अवधि के आधार पर भी हमने कुछ एग्जाम्पल्स देखे कि आ, कम समय के लिए किया गया किया गया प्रयास प्रवास और अधिक समय के लिए किया गया प्रवास। आप में से बहुत सारे बच्चे भी अपनी शिक्षा प्राप्त करने के लिए दूसरे स्थान से आते होंगे, अपने आसपास के शहरों से। और नेचुरली है कि जो ग्रामीण क्षेत्र के निवासी हैं वो हम हायर सेकेंडरी तक की शिक्षा जो है अपने गांव या अपने छोटा कोई शहर है जहां पर वो रह रहे हैं वहां प्राप्त करते हैं। फिर निश्चित रूप से अगर उन्हें उच्च शिक्षा प्राप्त करनी है तो उन्हें अपने शहर या गांव से निकलकर बाहर दूर किसी महानगर या बड़े शहर या शहर की तरफ जो है वो प्रवास करना ही पड़ता है। तो ये हो गई दूरी और अवधि के आधार पर। अब जो सामान्य वर्गीकरण हम देखते हैं उसमें अभी मैंने बताया कि एक होता है आंतरिक प्रवास जिसे हम इंटरनल माइग्रेशन कहते हैं, और दूसरा होता है बाह्य प्रवास या हम जिसे इंटरनेशनल माइग्रेशन के नाम से जानते हैं। इंटरनल माइग्रेशन या आंतरिक प्रवास कब होगा? जब एक राज्य, राज्य के अंदर ही एक ही राज्य के जो लोग हैं वो एक स्थान से दूसरे स्थान, एक ज़िले से दूसरे ज़िले की तरफ जब स्थानांतरित होते हैं या जाते हैं तो हम उसे आंतरिक प्रवास या इंटरनल माइग्रेशन कहते हैं।
इसे हम फिर उदाहरण से समझ सकते हैं कि मान लो हमारे शहर में, हमारे स्कूल में एक भाटापारा से लड़की आ रही है शिक्षा प्राप्त करने के लिए, है ना? तो राज्य तो एक ही हो गया, है ना? या वो हो सकता है कि धमतरी से रायपुर आई हो, या धमतरी से बिलासपुर गई हो, या बिलासपुर से रायपुर आई हो। तो एक राज्य के अंदर ही ये प्रवास हो रहे हैं तो हम इसे इंटरनल माइग्रेशन जो है वो कहते हैं। लेकिन जब अच्छा इसमें हम एक चीज़ और समझ लेते हैं, इंटरनल माइग्रेशन में भी हम ये देखते हैं कि दो तरह से होता है। दो तरह से मतलब एक तो अंतःराज्यीय होता है और दूसरा अंतर्राज्यीय। अंतःराज्यीय मतलब एक राज्य के अंदर हो रहा है, एक ही राज्य के अंदर, जैसा हमने अभी उदाहरण लिया कि हम या तो बिलासपुर से रायपुर गए, रायपुर से भिलाई गए, है ना, या दुर्ग से कोई बिलासपुर आया कार्य के पर्पज से या शिक्षा प्राप्ति के उद्देश्य से, कारण कुछ भी हो सकता है, है ना। तो ये हो गया अंतःराज्यीय, राज्य के अंदर। अब अंतर्राज्यीय में एक देश के अंदर एक राज्य से दूसरे राज्य की तरफ जो है प्रवास होता है, तो हम इसे अंतर्राज्यीय प्रवास कहते हैं। अब हम बात करते हैं इंटरने, इंटरनेशनल माइग्रेशन, या हम जिसे बाह्य प्रवास कहते हैं। मतलब एक देश से दूसरे देश की तरफ जो प्रवास होता है वो आपका इंटरने, इंटरनेशनल माइग्रेशन या बाह्य प्रवास के नाम से जाना जाता है। अभी इसमें भी हमने थोड़ी चर्चा की थी कि आ, या तो हम सर्विस के लिए या बहुत उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए हम यूएसए चले गए, कनाडा चले गए, ब्रिटेन चले गए, है ना। मतलब कहीं और दूसरे स्थान पर हम अपने देश से दूसरे देश की तरफ जब जाते हैं, कारण फिर फिर से रिपीट करूंगी मैं कि कारण कुछ भी हो सकता है, या तो वो सर्विस हो सकती है या फिर आपका कोई बिजनेस हो सकता है, है ना। आप अक्सर देखते होंगे जब ठंड का समय होता है तो आपके शहर में जो हम बोलते हैं ना कि तिब्बती उलन मार्केट लग गया, तो तिब्बत से बहुत सारे, चूँकि वहाँ पर वो जो ऊन होता है उससे बने जो स्वेटर हैं, शॉल हैं, वो बहुत अधिक मात्रा में हैं और ठंड के दिनों में वो अपना उनका बिजनेस है आय प्राप्त करने के लिए, वहाँ से वो वो सामान लेकर अलग-अलग राज्यों की तरफ प्रवास करते हैं, जिन्हें हम अपने राज्य में भी देखते हैं। और जैसे ही वो आते हैं तो हम कहते हैं कि भी ठंड के समय में तिब्बती उलन मार्केट लग गया, हमें कोई भी शॉल लेना है, स्वेटर लेना है, तो हम वो मार्केट में जाते हैं। तो ये दूसरे देश से प्रवास कर रहे हैं और किस उद्देश्य से कर रहे हैं, वो उनका बिजनेस हो गया है ना, अपने सामान को वो बेचने के लिए हमारे राज्य में आ रहे हैं।
तो ये कुछ उदाहरण हो गए इंटरनल और इंटरनल माइग्रेशन के और इंटरनेशनल माइग्रेशन के। अब हम ये देखते हैं कि जो आप्रवास होता है, यदि हम अपने भारत के संदर्भ में देखेंगे तो सबसे अधिक जो आप्रवास है उसमें महाराष्ट्र जो है वो पहले स्थान पर है। मतलब महाराष्ट्र में बहुत सारे लोग जो हैं वो प्रवासी के रूप में जाते हैं। और जो यूपी है या उत्तर प्रदेश जो है वो उत्प्रवास में सबसे पहले स्थान पर है। मतलब यूपी के उत्तर प्रदेश से बहुत सारे लोग जो हैं वो अपने राज्य से दूसरे राज्य या आपके हम कहें दूसरे देश की तरफ जो है वो उत्प्रवास करते हैं। हम यहाँ पर एक बात चर्चा कर लेते हैं, अगर हम भारत के संदर्भ में प्रवास की चर्चा करेंगे तो हमारे भारत में इंटरनेशनल माइग्रेशन जो है वो बहुत कम है, अंतर्राज्यीय प्रवास ही अधिक होता है और प्रवास के कारण इसीलिए हमारे देश की जनसंख्या पर बहुत ज़्यादा प्रभाव नहीं प्रभाव नहीं पड़ता है, या हम ये कहें कि प्रवास के कारण हमारी जनसंख्या संबंधित आंकड़ों में बहुत उतार चढ़ाव नहीं आता है, क्योंकि राज्य के ही अंदर होता है, एक राज्य से दूसरे राज्य की तरफ अधिकतर प्रवास जो हैं वो होते हैं।